हेलो फ्रेंड्स तो आपका हार्दिक अभिनंदन है मेरे यूट्यूब चैनल sapno ki udaan में। हम अपना एक संस्कृत प्रकरण, संस्कृत का एक प्रकरण छंद कंप्लीट कर चुके हैं तो उसी क्रम में हम अब संस्कृत के छंद प्रकरण के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। अगर आपको पहले वाले video देखने हैं तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आपसे अनुरोध है कि क्वेश्चन करने से पहले एक बार वो video जरूर देखें, जिससे आपको पता चले कि हमें क्वेश्चन किस प्रकार से सोल्व करने हैं। तो हम अपने क्वेश्चन सोल्व करते हैं आगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, एकादश एकादश वर्ण न संति अस्मिन छंद है। इसमें पूछा गया है कि ऐसा कौन सा छंद है जिसमें एकादश वर्णन नहीं, वर्ण नहीं पाई जाती। एकादश वर्णन का, वर्ण का मतलब जिसमें ग्यारह वर्ण नहीं पाए जाते। आपको पता है ग्यारह वर्णों से युक्त कितने छंद होते हैं? ग्यारह वर्णों से युक्त तीन छंद होते हैं, जिसमें इंद्रवज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति, इन तीनों को शामिल किया गया। तो हम देख सकते हैं उपजाति है ग्यारह वर्णों से युक्त है, इंद्रवज्रा ग्यारह वर्णों से युक्त है और उपेंद्र वज्रा ग्यारह वर्णों से युक्त है। इसलिए ये वंशस्थ है, ये क्या है? ये बारह वर्णों से युक्त है। तो हमारा आंसर क्या होगा? द. हमारा आंसर होगा द. तो हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। शांताकारम भुजंग शयनम पद्मनाभम सुरेशम इत्यत्र छंद है। इसमें पूछा गया है कि जो ये श्लोक की एक जो हमें पंक्ति दी गई है, ये कौन से छंद से रिलेटेड है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आप वर्णों को गिनिए, जिससे हमें पता चलेगा इसमें कितने वर्ण है और कौन से छंद से ये रिलेटेड है। तो आप भी मेरे साथ में गिनना। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह। तो हमें ये पता चल गया कि इसमें कितने वर्ण है, सत्रह वर्ण है। तो अब हमें ये भी पता होगा कि सत्रह वर्ण, वर्णों पर जो छंद आते हैं वो तो कितने होते हैं, दो होते हैं। सत्रह वर्णों से युक्त छंद भी कितने होते हैं, दो होते हैं। तो हमें अब इनके लक्षणों या फिर जो गुण होते हैं उनको, उनको ध्यान में रखकर ये क्वेश्चन करना है। सत्रह वर्णों से युक्त छंद शिखरणी भी होता है और मंदाक्रांता भी होता है। तो शिखरणी का लक्षण क्या होगा? शिखरणी का लक्षण होगा, पहला पद क्या होगा, यगण होगा। और जो मंदाक्रांता है उसका लक्षण होगा कि पहला पद क्या होगा, मंदाक्रांता में पहला पद होगा मगण। तो मगण का मतलब होता है तीनों बड़े, जो प्रथम तीन वर्ण होंगे वो क्या होंगे, दीर्घ होंगे। और हमारे यगण का मतलब क्या होगा, पहला ह्रस्व होगा, लास्ट के दो क्या होंगे, दीर्घ होंगे। तो हम देखते हैं कि इसमें कौन सा नियम लगता है। सा क्या है, दीर्घ है। और आपको मैंने बताया था कि जो अर्धवर्ण होंगे वो हम काउंटिंग में नहीं लेंगे, तो यहाँ पे हमने न को नहीं गिना है, आप इस नियम को याद रखना, वरना तो पता नहीं कितने वर्ण हो जाएँगे, ठीक है? तो ता भी क्या है? दीर्घ है, और का भी क्या है? दीर्घ है। तो हमने देखा है कि मगण में तीनों क्या होते हैं? दीर्घ होते हैं। तो इसमें क्या होगा? मंदाक्रांता होगा, क्योंकि ये तीनों वर्ण स्टार्टिंग वाले तीनों वर्ण क्या है? मगण है, ठीक है, यानी तीनों दीर्घ है। आई होप आपको ये समझ में आई। हमारा अगला क्वेश्चन है, छंद है सूत्राणि विरचंती, यानी छंद के जो सूत्र सूत्र है वो किन के द्वारा दिए गए हैं? तो ये पिंगल मुनि के द्वारा दिए गए हैं। तीन के में होगा ब। अगला क्वेश्चन, अथर अथर्तो ही कन्या प्रज्ञ एवं इत्यत्र छंद है, यानी कि जो ये श्लोक की लाइन दी हुई है इसमें कौन सा छंद है? तो हम सबसे पहले इसके वर्ण गिनेंगे, काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। तो इसमें कितने वर्ण है? ग्यारह वर्ण है। आपको आ, और आपको अभी ये भी पता होगा कि ग्यारह वर्णों में संयुक्त छंद कितने होते हैं? तीन होते हैं, इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति। ये वंशस्थ बारह वर्णों से युक्त है। तो अब हमें इनके नियम है वो क्या होंगे, ध्यान में रखने होंगे। तो हम सब हम देखते हैं कि इनके कौन कौन से नियम है। तो इंद्र वज्रा का क्या नियम है? इंद्र वज्रा का नियम है कि पहला पहले जो तीन अक्षर होंगे वो क्या होंगे? तगण होंगे। उपेंद्र वज्रा का नियम है पहले क्या होंगे? जगण होंगे। और उपजाति में इन दोनों का क्या होगा? मिश्रण होगा। तगण भी हो सकता है और मगण जगण भी हो सकता है। तो तगण का क्या नियम है? तगण का नियम है कि पहला दीर्घ, दूसरा दीर्घ और तीसरा ह्रस्व है। और जगण का क्या मतलब हुआ? जगण का मतलब पहला ह्रस्व है, दूसरा दीर्घ और तीसरा ह्रस्व है। तो हम देखते हैं कि इसमें हमारा कौन सा नियम लागू होता है। इस पहला दीर्घ, दूसरा दीर्घ और तीसरा ह्रस्व है। इसमें जगण का मतलब हुआ पहला ह्रस्व है, दूसरा दीर्घ और तीसरा ह्रस्व है। तो हम देखते हैं ए। अब ए तो आपको देखने में तो आप तो ये सोचोगे कि ये क्या है, ह्रस्व है, लेकिन ये ह्रस्व नहीं है, ये क्या है, दीर्घ है। मैं अब आपको बताती हूँ कैसे दीर्घ है। जैसे ये इस प्रकार से है, हलंत लगा हुआ है इसके नीचे। तो आपको मैंने एक नियम पढ़ाया था कि हलंत वर्ण से पहले वाला वर्ण क्या होगा, दीर्घ होगा। तो ये ए क्या हो जाएगा, इस र की वजह से क्या हो जाएगा, दीर्घ हो जाएगा। अगर आपको वो नियम याद नहीं होंगे तो आप सही प्रकार से मात्राएं नहीं लगा पाएंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि पीछे वाले video जरूर देखें। और उनमें मैंने बहुत ही शॉर्ट ट्रिक से सब समझा रखा है। तो यहाँ पे ए क्या हो गया, दीर्घ हो गया। था में आ की भी मात्रा आ रही है और औ की भी मात्रा आ रही है, इसलिए ये भी क्या हो गया, दीर्घ हो गया। और ये क्या हुआ, ही क्या हो गया, इसमें छोटी ई की मात्रा आ रही है, इसलिए ये क्या हो गई, लघु हो गई। तो हमने देखा कि ये किससे रिलेटेड है, तगण से। तगण मतलब दीर्घ, दीर्घ और लघु। तो इसका हमारा उत्तर क्या होगा, इंद्रवज्रा। जो ये पंक्ति हमें दी गई है वह इंद्रवज्रा ग्यारहवा वर्ण के इंद्रवज्रा छंद से रिलेटेड है। तो हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं।
सूर्यो सर्वेदी इति लक्षण अश्वपदः वचकम वर्तते। इसमें पूछा गया है कि एक जो लक्षण है, ये हमें लक्षण बताया गया है, इसमें अश्वपदों की कितनी संख्या है? तो इसमें अश्वपदों की कितनी है? सात संख्या। ये हमारी यति से संबंधित क्वेश्चन है। यति में पूछी जाती है कि यह अश्ववर्णों की संख्या कितनी होती है, सूर्य की कितनी होती है, सूर्य की कितनी होगी? बारह होगी, और भोगी की कितनी होगी? आठ होगी। ये कुछ यति से संबंधित जो प्रावधान है वो है ही, तो आप इनको भी देख लेना। तो इसमें क्या होगा? स, इसमें हो जाएगा सप्तवर्णम स। अश्व पदों की संख्या होगी सब सात। त्वमेव माता च पिता च त्वमेव इत्यत्र छंद है। इसमें पूछा गया कि ये जो हमें श्लोक की प्रथम लाइन दी गई है त्वमेव माता च पिता च त्वमेव, इसमें कौन सा छंद है? तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वर्णों को काउंट करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। इसमें भी क्या है, ग्यारह ही वर्ण है और ग्यारह वर्णों से युक्त तीन है, तो हमें इसमें नियम लगाने होंगे कि कौन कौन से का क्या नियम है। तो हम देखते हैं इंद्रवज्रा का अभी अभी क्या नियम पढ़ा था कि प्रथम दीर्घ, द्वितीय दीर्घ और तृतीय ह्रस्व यानी तगण। और उपजाति का क्या था, प्रथम लघु, द्वितीय दीर्घ और तृतीय लघु। तो हम देखते हैं हमारे जो ये श्लोक दिया हुआ है उसमें कौन सा सटीक बैठता है। और एक ये तो याद रखना कि जो आधे वर्ण होते हैं वो काउंटिंग में नहीं आते। तो वह क्या है, वह में आई की मात्रा आ रही है इसलिए ह्रस्व है, मे में ए की मात्रा आ रही है इसलिए दीर्घ है, और फिर से वह, तो ये क्या है, ह्रस्व है। तो ये हमारा जो ये सूत्र है उपेंद्र वज्रा का, ये इसमें क्या बैठ रहा है, सटीक बैठ रहा है, तो इसका उत्तर क्या होगा, ब होगा, उपेंद्र वज्रा। तो हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। न वृत्तो मंदो न च संवृत है इत्यत्र छंद है। आपको एक श्लोक की क्या दी गई है, पंक्ति दी गई है, और आपसे इसमें भी क्या पूछा गया, छंद पूछा गया। तो सबसे पहले हम वर्णों की काउंटिंग करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। अब इसमें कितने वर्ण हैं, बारह वर्ण हैं, लेकिन बारह वर्णों से युक्त भी कितने छंद है, दो छंद है, द्रुत विलंबित और वंशस्थ। एक तो है द्रुत विलंबित और दूसरा क्या है, वंशस्थ। तो आप इसे सीधा भी कर सकते हैं, जैसे कि इसमें वंशस्थ तो है नहीं, तो और कौन सा होगा, द्रुत विलंबित ही होगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको जो इसका जो नियम है उससे करवा देती हूँ। ये मालिनी है, ये कितने का है, ये पंद्रह वर्णों से युक्त है, और जो वंशस्थ वंशस्थ का ये चौदह वर्णों से युक्त है, ठीक है। तो इसमें है कौन सा, द्रुत विलंबित। द्रुत विलंबित का जो सूत्र होता है वो क्या होता है? पहले तीन अक्षर क्या होंगे? नगण होंगे। नगण का क्या मतलब हुआ? ह्रस्व ह्रस्व और ह्रस्व, यानी कि नगण का मतलब होगा तीनों क्या होंगे? ह्रस्व होंगे। जैसे कि न में आ की मात्रा आ रही है तो ह्रस्व है, वी में छोटी ई की मात्रा आ रही है तो ह्रस्व है, और वी में छोटी री की मात्रा आ रही है तो ये क्या है? ह्रस्व है। तो इस पे हमारा ये जो नियम है वो सटीक बैठता है, तो इसका आंसर क्या होगा? वह द्रुत विलंबित। शिखरणी छंद सह लक्षणे रसपदे सूचयते, यानी इसमें आपको यति से संबंधित पूछा गया गया है कि जो अपना शिखरणी सत्रह वर्णों से युक्त छंद है उसमें रसे रसपद लक्षण कहाँ पर होता है? तो ये छह वर्णों के बाद होता है। जो शिखरणी जो छंद होता है उसमें दो प्रकार की यति पाई जाती है, एक तो रस प्रकार की, एक सदय दीर्घ छह प्रकार की। तो एक तो ग्यारह वर्णों से युक्त होगी, एक होगी छह वर्णों पर। तो हमारे जो रसपदे होगी वो होगी छह वर्णों से युक्त, और दूसरी कौन सी होगी यति? ग्यारह वर्णों के बाद में। और शिखरणी में कितने वर्ण पाए जाएँगे? सत्रह वर्ण पाए जाएँगे, और सत्रह वर्णों पर भी दो पाए जाते हैं, शिखरणी और मंदाक्रांता। हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। छंदेशु गणाः सन्ति, इसमें आपसे ये पूछा गया है कि ऐसे ऐसा कौन सी संख्या है जिसमें छंद के क्या पाए जाते हैं? गुण पाए जाते हैं। तो ये आपको ध्यान होना चाहिए कि कौन कौन सी संख्या पर ही छंद पाए जाते हैं, वरना तो आप ऐसे लगाओगे जैसे कि आठ से शुरू होते हैं, आठ, ग्यारह, बारह, चौदह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस और इक्कीस। ये जो मैंने संख्या लिखी है इतने ही युक्त वर्णों से छंद पाए जाते हैं। इसके अलावा जितनी भी संख्याएँ हैं जैसे सात, आठ, सात, नौ, दस, तेरह, सोलह, इन पे क्या नहीं छंद नहीं पाए जाते। अगर आपको सोलह वर्णों से युक्त छंद श्लोक दिखाई दे रहा है तो आप अपनी इच्छा के अनुसार जो लास्ट की संख्या है उसको कम या अधिक कर सकते हैं। ये मैंने नियम में पढ़ाया था आपको। तो इसमें क्या है, सात है वो उसमें छंद के गुण नहीं पाए जाते, नहीं नौ में पाए जाते और नहीं दस में पाए जाते। तो इसका उत्तर क्या होगा? आठ। और आठ वर्णों से युक्त छंद कौन सा होगा? अनुष्टुप। संयोगे परे ह्रस्व भवति, यानी संयोग के बाद, यानी अगर संयोग पीछे हो तो उसका क्या हो जाएगा? जो पहले वाला वर्ण होगा वो क्या हो जाएगा? गुरु हो जाएगा। ठीक है, ये जो नियम थे ना मात्राओं के नियम, उनमें पढ़ाया पढ़ाया हुआ है। पदांते मद पदांते पद मध्य वा अल्प विराम है भवति। जो पदांते यानी पद के मध्य में जो अल्प विराम होता है उसे क्या कहते हैं? तो मैंने बार बार आपको बताया कि जो यति होती है, यति का मतलब होता है रुकावट, यानी पद के मध्य में जो रुकावट होती है वो कौन सी होती है? यति होती है।
शार्दुल विक्रीडितम छंद लक्षणे सूर्य पद वचनम वर्तते। जो शार्दुल विक्रीडितम जो उन्नीस वर्णों से युक्त छंद है, उसमें आपको ये पूछा गया है कि सूर्य पद की यति है वो कितने वर्णों पर आती है? तो सूर्य पद की यति द्वादशम संख्या या पर आती है, यानी बारह वर्णों के बाद क्या आती है? दो सूर्य पद की यति आती है। शार्दुल विक्रीडितम में क्या होंगे? उन्नीस वर्ण होंगे। तो एक यति आएगी वो बारह पर आएगी सूर्य पद पर, और दो दूसरी यति आएगी वो अश्व अश्व पद पर आएगी। ठीक है, तो उन्नीस पद और बारह पद और सात पद के बाद क्या आती है? शार्दुल विक्रीडितम यति आती है। इंद्र वज्रो उपेंद्र वज्रो है मिश्र मिश्रण छंद है बहुत ही। इंद्र वज्रो और उपेंद्र वज्रो के मिश्रण युक्त छंद कौन सा है? तो आपको ग्यारह वर्णों से युक्त छंद में बताया गया है कि इंद्र वज्रो और उपेंद्र वज्र के लक्षण किसमें पाए जाते हैं? उपजाति में। तो इसका उत्तर होगा ब। इंद्र वज्रा छंदसी प्रतिपदम वर्ण है भवती। इसमें पूछा गया है कि जो इंद्र वज्रा छंद है उसके प्रत्येक पद में कितने वर्ण पाए जाते हैं? तो ये क्या होता? विवर्णित समछंद होता है। समछंद यानी प्रत्येक पद में इसमें समान ही छंद पाए जाते हैं। तो आपको हर छंद का ये पता होना चाहिए कि इसमें कितने वर्ण पाए जाएंगे। तो इसमें कितने वर्ण पाए जाएंगे? ग्यारह वर्ण पाए जाएंगे। ग्यारह वर्णों युक्त तीन होते हैं, इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति। बारह वर्णों युक्त कितने होंगे? दो हैं, धूर्त विलंबित और वंशस्थ। और पंद्रह वर्णों युक्त कौन सा होगा? मालिनी। ठीक है। अस्मिन छंदसी षष्ठ वर्णे सदैव गुरु भवति। इसमें से कौन सा छंद ऐसा है जिसमें क्या है, षष्ठ वर्ण क्या है, सदैव गुरु है। तो वंशस्थ ऐसा छंद है जिसमें अपना जो षष्ठ यानी छठा जो वर्ण होगा वो हमेशा दीर्घ होगा। तो इसका क्या होगा? द होगा। आर्य क्या है? एक मात्रिक छंद है, अनुष्टुप ग्यारह वर्णों से और अनुष्टुप आठ वर्णों से और इंद्रवज्रा ग्यारह वर्णों से युक्त छंद है। तो हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। आर्य छंद से दिव्य पदे मात्रा है भवती, यानी जो आर्य छंद है उसके जो दूसरी लाइन होती है उसमें कितने, दूसरी लाइन में कितनी मात्राएं पाई जाती है? तो दूसरी हमने पढ़ा था आर्य कौन सा छंद है? एक मात्रिक छंद है। मात्रिक छंद यानी इतनी देर तो हम क्या गिन रहे थे? वर्ण गिन रहे थे, और आर्य छंद में मात्राएं गिनी जाएंगी कि प्रत्येक जो पंक्ति है उसमें कितनी मात्राएं पाई जाती हैं। तो हमने देखा था कि जो प्रथम और तृतीय पंक्ति है उसमें कितनी मात्राएं पाई जाएंगी? बारह मात्राएं पाई जाएंगी। और जो द्वितीय पंक्ति है उसमें कितनी मात्राएं पाई जाएंगी? अठारह मात्राएं पाई जाएंगी। ये नियम है कि आर्य पद, पद में, आर्य छंद में द्वितीय पद में अठारह और प्रथम और तृतीय में बारह बारह मात्राएं पाई जाएंगी। आदि गुरु गण है बहुत ही। आदि गुरु से युक्त गण कौन से हैं? भगण।
सत्यमेलम चुनुत, यानी कि इनमें से असत्य को चुनना है हमें। अब आप भी इन सबको भी करना कि ये तीनों ऊपर वाले असत्य सत्य कैसे हैं। हम नीचे वाला देख लेते हैं कि ये असत्य कैसे है। तो हमें इसे असत्य बताने से पहले हमें पता होना चाहिए कि इसमें यह है, हमें इसके भी वर्ण गिनते हैं। अब सबसे पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। तो बारह वर्णों से युक्त वंशस्थ होता है, ये तो इसका सही है, लेकिन हम देखते हैं कि इसमें इसने नियम सही लगाया है या फिर नहीं लगाया। तो वंशस्थ का नियम क्या होता है, सबसे पहले क्या आएगा, जगण आएगा, यानी कि जो प्रथम जो तीन जो वर्ण होंगे वो क्या होंगे, जगण से युक्त होंगे। और जगण का क्या मतलब होता है, जगण का मतलब होता है कि पर, प्रथम क्या होगा, ह्रस्व होगा, दूसरा क्या होगा, दीर्घ होगा, और तीसरा भी क्या होगा, ह्रस्व होगा। तो हम देख सकते हैं इसमें प्रथम क्या है, क्या है, है तो ह्रस्व है, लेकिन ये सी छोटी ई की मात्रा आने के कारण ये भी क्या है, ह्रस्व है, और तय भी क्या है, ह्रस्व है। तो इसमें जगण न लगकर तीनों ही ह्रस्व है, नगण लग रहा है, तो इस हमारा ये क्या होगा, इसमें नियम इसने गलत लगाया है, तो ये हमारा द क्या होगा, इसमें राइट हो गया, यानी कि वंशस्थ है वो असत्य है। हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। हाँ, तो इतने ही क्वेश्चन थे। अगर आपको video अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और आपसे निवेदन है कि ये क्वेश्चन करने से पहले जो पीछे वाले video मैंने वो बहुत ही शॉर्ट ट्रिक आपको समझाए हैं वो जरूर करें। आपको भी एक ट्रिक मैं इसी में बता देती हूँ। जैसे कि हमारे ग्यारह वर्णों से युक्त तीन छंद है, तो हम इन्हें कैसे याद रखें, ये इसमें देख लेते हैं हम। ग्यारह वर्णों से तीन छंद है, तो हमें शॉर्ट ट्रिक से हम कैसे याद रख सकते हैं इनको। तो हमने इंद्रवज्रा में क्या देखे, इंद्रवज्रा की विशेषता क्या है, तगण। तगण यानी प्रथम ह्रस्व है, द्वितीय प्रथम दीर्घ, द्वितीय दीर्घ और तृतीय ह्रस्व। उपेंद्र वज्रा का मतलब प्रथम ह्रस्व, द्वितीय दीर्घ और तृतीय ह्रस्व, क्योंकि इसमें जगण है और इसमें क्या है, तगण है। तो हम इसे कैसे याद रखें, तो आप ये दोनों का दोनों का पहला जो दीर्घ और लघु है उसको याद रखिए। और इधर देखिए इंद्र, इंद्र कैसे है, ऐसे है, तो हलंत्य वर्ण से पहले वाला वर्ण क्या होता है, दीर्घ होता है। तो ई यहाँ पर क्या है, दीर्घ है। तो इस जिस भी ग्यारह ग्यारह वर्णों युक्त श्लोक में आपको प्रथम अक्षर दीर्घ दिखाई दे तो वहां कौन सा होगा, इंद्र वज्रा होगा। आप इससे इसकी मिलान कर लीजिए कि हमें प्रथम वर्ण क्या होगा, दीर्घ दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए उ, उ क्या है, लघु है, तो लघु में क्या होगा, इसकी मात्रा भी क्या आएगी, छोटी आएगी। और हमने देखा कि इसका पहला जो नियम भी क्या है कि इसमें जगण आएगा, जगण का मतलब पहला ह्रस्व आएगा, दूसरा दीर्घ आएगा और तीसरा भी ह्रस्व आएगा। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें कितने वर्ण है और वर्णों के बाद आप ये ऐसे ट्रिक उसमें लगा सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।